बारात मताकी अरे भाई अमेठी वाले ऐसे बोलेंगे क्या ऐसे बोलेंगे मेरे साथ दोनों हाथ उड़ा कर भारतिये जंता पाटी को मजबूत करने के संकल्प की मुठी भींच कर मुलंदावाद से बोलेंगे बनात मताकी आरे बंच उपरुपस्तेत अत्तर प्रदेश साशन के लोगप्रिय मुक्यमंद्री योगी आदिख्यनाजी वारत सरकार में वस्त्र मंत्री और इनपर्प केंड्रिय मंत्री बेहन सुनूती बेहन हमारे प्रदर सत्यत स्रिमान महेंद्रनाथ पांडे जी बाई सुरेश पासी जी श्री बल्देव ओलग जी बाई महसीन वेजा जी श्री अनील राजबर जी श्री मती गरीमा सिंग जी श्री लक्ष्मन आचारिय जी श्री महेंके स्वर जी श्री दल बादूर कोरी जी मन्च उपर उपस्तित भारतिय जन्ता पार्टी के संगठन की आत्माए से संगठन के सभी पदादिकारी और आज की ये विराट सभा में आये हुए अमेठी जन्तपत के प्यारे भाईयों और बेहनों सबसे पहले मैं अमेठी की जन्ता का रदय से जन्यवाद करने के लिए यहाँ पर उपस्तित हुआ हूँ क्योंकि मित्रों जब विदान सभा का चुनाव था और हम यहाँ पर प्रचार कर रहे थे भार्टिय जन्ता पार्टी के हजारों कारेकरता उस वक्त मैं अमेठी में महरानी साहिवा की सभा को संभूदित करने के लिए आया था और मैंने अमेठी में अमेठी की जन्ता को एक अपील की थी कि उत्तफ अदेश में सरकार तो बनने वाली है मगर हम अमेठी के विधायकों से सरकार बनाना चाहते हैं और मेरी अपील को भार्तिय जन्ता पार्टी की अपील को आप लोगों ने संपूर्ण आशिरवाद दे कर पास में से चार सीट भार्तिय जन्ता पार्टी को जिता कर समर्थन किया और मित्रो मैं इसके लिए रदाई से बारतिय जनता पार्टी की और से अमेठी की ये महान जनता का करबद दन्यवाद करना चाहता हूं बित्रो आज मैं यहाँ पर स्मुनूती बेन के बुलावे पर आया हूँ और इसलिए नहीं आया कि स्मुनूती जी केंद्र सरकार की कट्डावर नेता है मंत्री है मैं इसलिए आया हूँ कि मैं 30 साल से 35 साल से चारवजनिक धीवन में हूँ मगर मैंने ऐसा नहीं देखा कि जीता हुआ प्रत्यासी जन प्रतिनिती तो कभी न आये और हारी हुई प्रत्यासी बच्चे की तरह अमेठी को गले लगा कर विकास के काम करें मित्रयक नय अउदारन जब जनादेश नहीं मिलता है तो लोग जनता से मूँ मोड लेते हैं अमेठी की जनता ने जीतने के लिए परियाप्त मतुस्वक्ष रुती जी को नहीं दिये मगर उन्होंने हारने के बाद भी अमेठी को कभी नहीं छोड़ा कभी नहीं छोड़ा और आज इसी के कारण पांच में से चार सीटे भारतिय जनता पार्टी जीती है और अमीठे की अंदर एक विकास की घंगा शुरू हो मित्रों यह अमेठी मत्क शेत्र एक अमेठी की जनता को दुनिया में कोई जाने न जाने अमेठी शेत्र को पूरी दुनिया जानती है क्योंकि घंधी नहरूप परिवार का एक ग्रूप शेत्र है विवाइपिक शेत्र है और मित्रों आज आदी से आज तक यहां से बड़े बड़े दिग्ज़ों को आपने चुनाव जिता कर भेजा मैं ये पूछना चाहता हूँ जब तक नरेंद्र मोदी की भाजपा सरकार नहीं आई जब तक योगी आदित्यनाद की भाजपा सरकार नहीं आई अमेठी के विकास के लिए क्या हुआ वई कुछ हुआ है जिरा जोर से बोला कुछ हुआ है मित्रों आज इस अमेठी की धर्ती पर से मैं कॉंग्रेस के सहजाद ध्री राहूल गांधी को भी पूछना था का हूँ सिन T chain पिठों तक आपको अमेठी की संता को विए जुट cũng अमारे तीन थीन साल के हिसाब माते वो राहूल बाबा मोदी बेने सिन साल में क्या किया एए मैठी की जंता तीन पिड़ी का हिसाब माती है आप से के तीन पिड़ी तक आप ने चा किया मित्रो सत्तर साल तक पंचायच सेले के पार्लामेंट तक का साथन एक गांदी परिवार के साथ था मगर यहां पर विकास नहीं हुआ आज मैं राहूल गांदी को इस धर्थी पर से सवाल पूछना थे वो गुजराच में है और गुजराच के विकास के लिए सवाल पूछ रहे मैं आज इस धर्थी पर राहूल गांदी जी को सवाल पूछना चाहता हूँ कि राहूल जी आप मुझे बताईए इतने साल से अब सांसद है अब तक अमेठी में कलेक्टर ओफिस क्यों नहीं बनी अब तक टीबी का अस्पताल क्यों नहीं बना अब तक आकासवानी का एफेम रेडियो क्यों नहीं आया अब तक गरीबों को आवाज क्यों नहीं मिले अब तक ये माघोमती के कटाउ से कटने वाले गाओं को सुरत साथ क्यों प्रदान नहीं कि एक गुजरात में सवाल खड़े करते हैं, मैं आज अमेठी की धर्ती पर एक बात दुनिया के सामने कहता चाहता हूँ, इस देश में दो प्रकार के मॉडल है, विकास के दो प्रकार के मॉडल हैं, एक गाधी नहरू परिवार का मॉडल और एक मोदी मॉडल है। मित्रो, गाधी नहरू परिवार ने क्या किया मैंने अभी बताया, आज सुनुती बेन ये तारी जो गैलरी लगी है, ये अमेठी के विकास की गैलरी और सुनुती बेन ये सारे विकास को योगी जी की सरकार को साथ मेलेकर मोदी जी की सरकार को साथ मेलेकर आगे बढ़ा रहे हैं और गुजरात में, हर गाव में, हर गाव में बिजली 24 गंटा आती है, हर घर में पानी पहुचाने का काम समाप्त हो चुका है, हर तैसिल के अंदर, हर तैसिल के अंदर एक प्रकार से पब्लिक हेल्ट सेंटर का अच्छा सेंटर खड़ा कर दिया गया है. मित्रो, अब यहां पर भी योगी जी की सरकार आई है, मैं आपको आस्वस्त करना चाहता हूँ, योगी जी के नेत्रुत में जम हम फिर से बार, फिर से वोट लेने के लिए आएंगे, उस वक्त उत्तर प्रदेश भी गुजरात के जैसा विक्तित राज्य बना कर आएंगे. मैं मानता हूँ, कि उत्तर प्रदेश भी अब भीक्सित राज्य बनने जा रहा है, इतने कम समय के अंदर, चिसानों की करजामा भी, गेहू की खरीदी, देज लाज किलो मुटर रुपा घटा मुक्त करना, और बहुत सारे काम, 9 लाज से ज्यादा गरीबों के आवास बनान का काम योगी जी ने हाच में लिया, योगी जी उत्तर प्रदेश में और मोदी जी दिल्ली में, मित्रो यह जो जोड़ी है, उत्तर प्रदेश का विकास करने वाली जोड़ी है, मित्रो, योगी जी और मोदी जी मिलकर आप पूरे उत्तर प्रदेश को एक विक्सित राज् नरेंद्र भाई के नेत्रुत में हर घरीब के घर में बेंक एकाउंट पहुचाने का काम हुआ उनके घर में हर घरीब के घर में जैस का चूला पहुचाने का काम हो रहा है उनके नेत्रुत में हर घरीब के घर में सोचाने पहुचाने का काम हो रहा है मोधी जी के नेतुत में हर घर में हर गाउं में बिजली पहुंचाने का कम आगे बर रहा है अब सतर साल के बाद अगर मोधी जी को ये सब करना पड़ता है तो राहूल बाबा आप हिसाब दीजिए आपकी पर्नाना, आपकी नानी, आपके पिता जी, आपकी माता जी ये सारे लोग सत्ता में रहे ये सबब मोदी जी को क्यों करना पड़ा है और यहां से गुजराट जाकर गुजराट के विकास का मखोल उडाते हैं मैं उनको कहना चाहता हूँ कि गुजराट का विकास तो गुजराट की जंता जानती है राहूल बाबा तनीक अमेठी को देख लिजिए अमेठी में आपने क्या बंटा धार करकर रखा था मित्रों यह भारती जंता पार्टी की जो सरकार है मोदी जी के नेत्रत में उसने दुनिया में भारत का सन्मान बढ़ाने का काम किया है मोदी जी आज विस्तों में कहीं पर भी जाते हैं अमरिका जाते हैं जापान जाते हैं इंगलेंड जाते हैं रस्या जाते हैं चीन जापते हैं लंका नेपल भूता जहा जाते हजरों लोग मोदी जी के स्वागत में इखट्था हो जाते। मित्रों एस्वागत मोदी जी का नहीं है। इस्वागत भारतिय जनता पार्टी का नहीं है। इस स्वागत इस देश की सवा सो करोड जनता का स्वागत है मित्रो जो दुनिया में मोदी जी को मिल रहा है और मैं आज आप सब के सामने हिसाब देने आया हूं मित्रो राहूल बाबा हमेशा पुत्ते हैं कि मोदी जी ने क्या किया मैं बताना चाहता हूं राहूल बाबा जब आपकी सरकार थी उत्तर पदेश को 13 वे वितायोग में केंड्री एकर में 2,80,000 करोड मिलता था और आज मोदी जी की सरकार है इसको बढ़ा कर 2,80,000 करोड से बढ़ा कर 7,10,000 करोड देने का काम नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है अनुदाय साहंता, डेवेन्य डेफिसेट, दिलिप ग्रांड और स्थानी एकाई अनुदान तीनों मिलाकर 4,77,000 करोड ज्यादा देने का काम नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है मित्रो मुझे एक बाद बताईए, ए राहूल जी हर जगे पुट्ते हैं कि मोदी सरकार ने 3 साल में क्या किया, मुझे जवाब देना चाहिए और नहीं देना चाहिए जड़ा जोर से बोलो देना चाहिए और नहीं देना चाहिए पीछे वाले बोलो देना चाहिए मित्रो मोदी जी की सरकार ने 3 साल में गरीद के लिए, किसानों के लिए, महिलाओ के लिए, दलितों के लिए, पिछडों के लिए, आधिवाक्षों के लिए, युवाओ के लिए 106 से ज्यादा योजनाए लाई 106 से ज्यादा उजनाए मैं उसकी सूची लेकर आया हूँ 106 योजनाओं को पढ़ नहीं सकते मगर मुझे इसाब देने के लिए आपने कहा मैं इसाब जरूर दूँगा मैं जोर से योजनाओं को पढ़ता हूँ आपको लगे मोदी जी अच्छा कांग करे है तो चाली बजा कर रोक देना है पढ़ू जोर से जड़ा बोलो भईया पढ़ू जोर से पढ़ू प्रदान मंत्री जंदन योजनाओं प्रदान मंत्री आवास उन्दा सुकन ने समरूदी योजना सुद्रा बेंट जोदना डिवन जोदी इमारजना शुरत्रा इमारजना कल पेंट सनुदना सांचसा दाजस कर फुचल इमारजना ग्राम सिंचा जोदना मेकिन इंडिया सवच बारत अब्यान अरे भाईया अभी तो बारा तक पहुंचा हूं मैं 106 योदना है साइद राहूल बाबा को ए 106 की गिंती भी नहीं आती है इसलिए हमेशा सवाल पूते यह पूते हैं आपने क्या किया ए राहूल बाबा सबसे पहला काम हमने किया बोलने वाला प्रदान मंत्री देने का काम किया आपने तो एक ऐसा प्रदान मंद्री दिया था जिसको सुनने के लिए जंटा तरस जाती थी छे महिने तक आपके घर के सामने दिखते रहते थे इस सारा नहीं होता था बोलते ही नहीं हमें पुट्चे हैं क्या कि इतने सालों से देश की सिमा उपर पाथ प्रेडी टातंकवा नमाधी हमले करते थी जवानों को परेसां करते थी अपमानी तर्फ करते थी जांग ले लेते हुए इसका कोई मांकुल जवाब नहीं दिया जाता था बित्रो हूरी के अंदर कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार थी पाध प्रेरी चाटंक वाधियों ने हम लाठिया और हमले के अंदर बारा जवानों को जिन्दा चला थी बड़े सरके सबेरे लड़ने का मौका भी नहीं दिया पूरा देश अस्त्रो जिट्टा कि अब क्या होगा क्या होगा मगर इस बार कॉंग्रेस की सरकार नहीं थी भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार थी नरेज्द्र मोदी की सरकार थी दसी दिन के अंदर हमारे सैना के जवान पाकिस्तान के अंदर घुज़े सर्धिकल स्टाइट करकर बढ़ला लेकर वापी थाए राहुल बाबा यह आपको दिखाए नहीं पड़ता क्यूंकि आपका दोस्त नहीं है आपका चस्मा जरा इटालियन चस्मा है हिंदुस्तान की चीज़े आपको दिखाए नहीं पड़ती है मित्रों आज एपिसाल जन समुदा है जो में मेरे सामने फैला हुआ देख रहा हूं मुझे मालूम है कि पूरे देश में जि असमुं है मगर मैं आपको भ्रोसा देनी हाए उन्निस में जब उनने जब हम भादताके लिए वोट बांगने आये हैंगे हुआ एसा नहीं करेंगे किने इस सोचेंगे एक रना चाहिए एक हर एंणे हम आएंगे यह हमने कर दिया है के कलेक्टर का ओफीस बना दिया अस्पताल बना दिया गंगा गउंती का कटाव रोप दिया लोगों को घरीबों को घर दे दिये गाओं में बिजली पहुचा दी सोता ले दे दिये घैस के चुले दिये हम 19 में जब आएंगे तब अपने काम का हिसाब लेकर आएंगे और मित्रों आज फिर से एक बार जब आपने 5 में से 4 सिते भारतिय जनता पार्टी को दी है मैं अमेठी की जनता को कर्बद निवेदन करने जाता हूँ जाना चाहता हूँ कि आपने 60 साल पर तत एक परिवार पर भरोसा किया है एक बार भारतिय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी पर भरोसा करो कभी पच्ताना नहीं पड़ेगा मित्रो आज अमेठी में जो विकास की नई सुरुवात हो रही है अनेक लाभारतियों को लाग मिलने वाले हैं वो सभी लोगों को बारतिय जनता पार्टी के ज्यक्तनाते रदय की गहराईयों से मैं बधाई देना चाहता हूँ और बेन स्मृति बेन और योगी जी दोनों को रदय से साधुवात देना चाहता हूँ कि बारिस की रह देखती ये अत्रुप्त धर्दी पर आपने विकास की बारिस पहुंचाई है ये सिलसिला आगे भी चालू रखेगा ये बात कहकर मेरी बात को समाप करता हूँ मेरे साथ बोलिए बारत मता की बारत मता की बारत मता की बंदे मातरम